इस सेशन में बात होगी balancing ऑफ chemical reactions के बारे में। TOPIC के बीच में आपको भी कुछ रिएक्शंस दी जाएंगी सॉल्व करने के लिए, तो सारी डिटेल्स ध्यान से सुनिएगा। अब शुरू करें तो सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि balancing ऑफ chemical reactions होता क्या है। तो देखिए, सिंपल सी बात है, जो भी रिएक्शन आपको दी जाएगी उसमें जो भी एलिमेंट प्रेजेंट होगा उसके जितने भी एटम्स हैं वो राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड पे सेम होने चाहिए। इस बात को सीधा एग्जाम्पल से समझें तो अगर आपकी chemical reaction है ये A two plus B gives A B, तो इसमें कौन से एलिमेंट्स प्रेजेंट हैं? ए और बी। तो यहाँ पे जितने एटम्स ए के हैं रिएक्टेंट साइड पे, जो कि हैं दो, उतने ही होने चाहिए उसके एटम्स प्रोडक्ट साइड पे, जो कि है एक। सीधी इसकी balancing स्टार्ट करें तो पहली बात यह है कि लेफ्ट हैंड साइड से हम स्टार्ट कर सकते हैं balancing, यानी कि सबसे पहला एलिमेंट पिक करेंगे जो कि है ए, उसके एटम्स देखेंगे रिएक्टेंट साइड में जो कि हैं दो, और उनको मैच करेंगे प्रोडक्ट साइड पे। अब मैच करने से पहले एक दूसरी डिटेल और समझ लो, किसी भी सब्सटेंस का आप कॉम्पोजिशन चेंज नहीं कर सकते, वो तो फिक्स ही रहता है। जैसे कि ए बी है तो ए बी ही रहेगा, उसको आप ए टू बी या फिर ए बी टू या फिर कुछ और नहीं कर सकते। लॉजिकल है ना, जो कंपाउंड जैसा बना है वो तो वैसा ही रहेगा। तो सवाल आता है कि आप चेंज क्या कर सकते हैं। आप चेंज कर सकते हैं उसकी क्वांटिटी, जैसे कि ए बी को हम कर सकते हैं टू ए बी या फिर थ्री ए बी या फिर कुछ और। तो अब शुरू कर सकते हैं हम। अब प्रोडक्ट साइड पे ए बी में हम क्या चेंज करें, ए बी यहाँ पे बन जाएगा टू ए बी, इसके साथ बैलेंस हो जाता है ए। बट यहाँ पे एक चीज़ और हो गई, बी अनबैलेंस हो गया। बी कितना हो गया प्रोडक्ट साइड पे, बी हो गया दो, क्योंकि टू ए बी का मीनिंग क्या होता है, दो एटम्स ए के और दो एटम्स बी के। अब हम इस बी को जो अनबैलेंस हो गया है बैलेंस करेंगे by going to the reactant side. Reactant side में क्या चेंज कर सकते हो, बी को क्या कर दोगे, सिंपल है टू बी। अब रिएक्शन देख लो, सारे एलिमेंट्स के एटम्स बैलेंस हो चुके हैं दोनों साइड पे। बेसिक आइडिया समझ में आ गया होगा, अब थोड़ा फास्ट चलेंगे। अगली रिएक्शन यहाँ पे लेते हैं, sodium plus oxygen gives sodium oxide. इन सभी गिवन नेम्स को कन्वर्ट करेंगे इनके फॉर्मूला में, तो क्या बनेगा, सोडियम हो गया Na, ऑक्सीजन हो गया O2। ऑक्सीजन O2 क्यों हो गया, क्योंकि एलिमेंट्स जैसे कि हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, क्लोरीन और ऑक्सीजन, इन चारों को याद रख लो, ये सब कोवेलेंट कंपाउंड के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं H two, O two, N two, C L two के फॉर्म्स में। जबकि ऑन द अदर साइड जितने भी मेटल्स हैं जैसे कि सोडियम, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, ये सब सिंगल एटम के फॉर्म में एग्जिस्ट कर सकते हैं। इसकी रीजनिंग को समझना है तो बॉन्डिंग TOPIC में होती है उसकी बात, अभी नहीं करेंगे। और अब आखिर में प्रोडक्ट साइड पे क्या आता है, सोडियम ऑक्साइड को कन्वर्ट करना है तो कैसे करेंगे, सोडियम और ऑक्सीजन के चार्जेस पता होने चाहिए इसके लिए, जो आपको ईजिली याद हो सकता है अगर आपको पहले बीस एटॉमिक नंबर वाले एलिमेंट्स प्रॉपरली याद हैं, जिसके लिए हमने ऑलरेडी एक TOPIC कर रखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे उसका। उसकी रिजल्टिंग शीट जो सारे एलिमेंट्स के आयंस दिखाती है वो कुछ इस प्रकार से थी। तो अगर ये नहीं जानते हैं तो इसको बाद में कर लेना। अभी के लिए सोडियम का आयन होता है Na प्लस और ऑक्सीजन का होता है O two minus. तो यहाँ पे सोडियम ऑक्साइड बन जाएगा Na two O.
अब ये जो रिएक्शन हमें मिल गई है इसको balance करेंगे बिल्कुल पहले की तरह। लेफ्ट हैंड साइड से स्टार्ट करते हैं। सोडियम का एटम है वन और प्रोडक्ट में है टू, तो इस बार रिएक्टेंट में बढ़ा देंगे two N A. N A balance हो गया। अब ऑक्सीजन को चेक करेंगे। ऑक्सीजन रिएक्टेंट में है दो, प्रोडक्ट में है वन, प्रोडक्ट में चेंज करेंगे। प्रोडक्ट में चेंज कैसे करेंगे? Two N A two O करके। कॉम्पोजिशन चेंज नहीं करेंगे, अमाउंट चेंज करेंगे, ठीक है। अब आप कहेंगे ऑक्सीजन तो balance हो गया लेकिन सोडियम चेंज हो गया, बात सही है, तो फिर से सोडियम को चेंज कर देंगे। सोडियम कितना हो गया अब? टू इंटू टू फोर। अब रिएक्टेंट में वापस चेंज कर दो, टू की जगह फोर, ये कर सकते हो। अब पूरी रिएक्शन को एक साथ देख लो, four N A plus O two gives two N A two O. जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सब के एटम्स दोनों साइड पे balance हो चुके हैं। अब दो हमने कर दी, अब एक आप करके देखो। आपकी पहली रिएक्शन है ये, A plus B gives A B two. Ten seconds हैं, सोचिए और करिए। Time starts now. Answer है A plus two B gives A B two. अब इसको एक्सप्लेन नहीं करेंगे, अपने आप देखो। दूसरी रिएक्शन आपकी है magnesium plus oxygen gives magnesium oxide. यहाँ पे क्योंकि आयंस शायद आपको अभी ना पता हो तो बता देते हैं, मैग्नीशियम का होता है एम जी टू प्लस और ऑक्सीजन का होता है ओ टू माइनस। करिए। आंसर आता है two M G plus O two gives two M G O. I hope आपने सही करी होंगी। अब हम आगे चलेंगे और डिफ़िकल्टी लेवल थोड़ा सा बढ़ाएंगे। चैनल पसंद आ रहा हो तो SUBSCRIBE कर लीजिए और घंटी भी दबाइए ताकि नए टॉपिक्स के सारे अपडेट्स आपको मिलते रहें। नेक्स्ट रिएक्शन आती है A two plus B C gives A C plus B. सबसे पहले ए को balance करेंगे तो प्रोडक्ट में आ जाएगा टू ए सी। अब ए को तो balance कर दिया है, सी चेंज हो गया, लेकिन सी कितना हो गया टू प्रोडक्ट साइड पे। तो प्रोडक्ट साइड से अब वापस आएंगे कहाँ पे, रिएक्टेंट साइड पे चेक करेंगे सी की वैल्यू। सी यहाँ पे कितना है वन, इसको कर देंगे to B C. C balance हो गया, लेकिन सी को balance करने के साथ बी चेंज हो गया, बी कितना हो गया टू। वापस प्रोडक्ट पे जाएंगे, वहाँ पे कितना कर देंगे बी को टू बी। अब balancing कंप्लीट हो जानी चाहिए क्योंकि इस बी को चेंज करने से कोई और चेंज नहीं हुआ है। पूरा चेक कर लो एक बार, इक्वेशन बैलेंस्ड है। अब एक रिएक्शन और लेते हैं प्रॉपर एलिमेंट्स के साथ। H two S plus O two gives H two O plus S O two. शुरू वहीं से लेफ्ट हैंड साइड से, हाइड्रोजन है टू रिएक्टेंट्स में, प्रोडक्ट में भी टू है, ठीक है, बैलेंस्ड है। वापस आएंगे शुरुआत में, सल्फर वन है रिएक्टेंट साइड में, प्रोडक्ट में चेक करेंगे वहाँ पे भी वन है, बैलेंस्ड है, वेरी गुड। दो एलिमेंट्स देखे, दोनों बैलेंस्ड। तीसरे पे आते हैं फिर से रिएक्टेंट साइड में, ऑक्सीजन दो है रिएक्टेंट साइड में, प्रोडक्ट में चेक करो, इस बार दो ऐसे कंपाउंड है जिसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट है। टोटल एटम्स चेक करेंगे उसके, एच टू ओ में एक एटम, एस ओ टू में दो एटम्स, टोटल कितने हो गए तीन एटम्स।
रिएक्टेंट पे हैं दो और प्रोडक्ट में है तीन। अब इस पॉइंट पे ध्यान से सुनिए, अगर हम प्रोडक्ट में आते किसी भी कंपाउंड के ऑक्सीजन की वैल्यू चेंज करने की कोशिश करेंगे तो किसी और एलिमेंट में भी चेंज आ जाएगा। इससे बेहतर क्या ये नहीं होगा कि हम रिएक्टेंट साइड पे ही चेंज कर दें? पर चेंज करेंगे क्या? प्रोडक्ट में है तीन ऑक्सीजन, तो रिएक्टेंट में ऐसा क्या कर दे कि वहाँ पे भी तीन ऑक्सीजन हो जाए। अब एक नई बात सुनो, यहाँ पे किसी फ्रैक्शन से भी मल्टीप्लाई कर सकते हो एक सब्सटेंस को। तो O2 को किस फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई करें कि वहाँ पे तीन ऑक्सीजन की वैल्यू आ जाए? आंसर है three upon two. Three upon two into two, three. इस वक्त आपकी ये इक्वेशन जो है वो बैलेंस्ड है, but at the same time हम इक्वेशन में फ्रैक्शंस में नहीं रखते हैं, तो इसलिए हम इस इक्वेशन में इस फ्रैक्शन को हटाने के लिए, अगर मैथ्स की सिंपल नॉलेज हो आपको, तो उसमें किसी भी एक नंबर से पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई किया जा सकता है। यहाँ पे किस नंबर से मल्टीप्लाई करें पूरी इक्वेशन को कि ये थ्री अपॉइंट टू फ्रैक्शन जो है वो एक होल नंबर बन जाए। तो नीचे आ रहा है टू, तो टू से मल्टीप्लाई कर दो, रिजल्ट हो जाएगा two H two S plus three O two gives two H two O plus two S O two. अब इक्वेशन चेक कर सकते हो आप, पूरी इक्वेशन बैलेंस्ड है। चार हाइड्रोजन इधर, चार उधर, दो एस इधर, दो एस उधर, छः ऑक्सीजन इधर और छः ऑक्सीजन टोटल उधर। होती है बात क्लियर? ये थोड़ी सी डिफरेंट थी रिएक्शन। इस रिएक्शन में हमने एक नई बात सीखी है फ्रैक्शन वाली, तो ध्यान में रखना। अब इस लेवल पे मेरा काम हो गया है, अब बारी आती है आपकी। पहली रिएक्शन जो आपको बैलेंस करनी है वो है ये, A plus B C gives A C plus B two, और आपका टाइम शुरू होता है अब। आंसर आपका है two A plus two B C gives two A C plus B two. Solve हुआ है या नहीं हुआ है कमेंट्स में बताओ। दूसरी रिएक्शन दे रहे हैं अब, zinc plus silver nitrate gives zinc nitrate plus silver. अब यहाँ पे अगेन आयंस बता देते हैं। जिंक का होता है Z N two plus, silver का होता है ए जी प्लस और नाइट्रेट का होता है एन ओ थ्री माइनस। तो रिएक्शन आपकी बन जाएगी basically Z N plus A G N O three gives Z N N O three whole twice plus A G. करिए सॉल्व इसको। आंसर आपका है ये Z N plus two A G N O three gives Z N N O three whole twice plus two A G. I hope correct कर पाए होगे आप, और इन केस अगर नहीं कर पाए हो तो वापस चेक करो कि क्या गड़बड़ी हुई। अभी तक बढ़िया हो गया है, सेवेंटी परसेंट हमने कर लिया है। अब चलेंगे लास्ट एडवांस लेवल पे। अगली इक्वेशन आपकी है A plus B C two gives A C three plus B.
ए चेक करो, बैलेंस्ड है। बी चेक करो, बैलेंस्ड है। सी चेक करो, रिएक्टेंट में है दो, प्रोडक्ट में है तीन। अगेन वो फ्रैक्शन वाली बात आ गई, प्रोडक्ट में चेंज कर देंगे, मल्टीप्लाई किससे करेंगे कि तीन की जगह दो हो जाए वहाँ पे, टू अपॉन थ्री। और अभी पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई मत कर देना क्योंकि अभी बैलेंस नहीं है। सी तो बैलेंस हो गया है बट ए वापस अनबैलेंस्ड हो गया है, तो ए को वापस बैलेंस करो रिएक्टेंट साइड में, ए क्या हो जाएगा टू अपॉन थ्री ए। अब इस वक्त पूरी इक्वेशन बैलेंस्ड है, चेक कर लो। और अब मल्टीप्लाई करेंगे पूरी इक्वेशन को किससे, थ्री से। तो इक्वेशन हो गई ये two A plus three B C two gives two A C three plus three B. होती बात क्लियर? अब बता रहे हैं आखिरी एक्चुअल एलिमेंट्स के साथ ले रहे हैं। अब सबसे कॉम्प्लेक्स ऐसी ही होती है, इससे ऊपर कुछ नहीं आएगा। H N O three plus C A O H whole twice gives C A N O three whole twice plus H two O. अब यहाँ पे एक छोटी सी नई डिटेल समझो। अगर हम पहले की तरह हाइड्रोजन से स्टार्ट करते हैं यहाँ पे रिएक्टेंट साइड में, तो यहाँ पे रिएक्टेंट्स में दो जगह हाइड्रोजन है, इसलिए हम हाइड्रोजन को अवॉइड करेंगे। अभी हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे अगला जो एलिमेंट आता है हमारे पास, अगला हमारे पास आता है एच के बाद एन ओ थ्री, और एन ओ थ्री को हम एक साथ पिक करेंगे क्योंकि वो प्रोडक्ट साइड में भी एन ओ थ्री एक साथ ही है। तो प्रोडक्ट साइड में अगर चेक करो तो एन ओ थ्री के आगे क्या आ रहा है, टू। तो यहाँ पे अब हम रिएक्टेंट साइड में क्या कर देंगे, टू एच एन ओ थ्री। ये हो गया एन ओ थ्री बैलेंस्ड। अब एन ओ थ्री के बाद आएगा अगला एलिमेंट कौन सा, कैल्शियम। कैल्शियम रिएक्टेंट साइड पे कितना है, वन, और प्रोडक्ट साइड पे भी कितना है, वन, तो ये बैलेंस्ड है। अब आ सकते हो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पे। रिएक्टेंट साइड पे हाइड्रोजन टोटल कितने हैं, दो पहले कंपाउंड में एच एन ओ थ्री में और दो हैं C A O H whole twice में। तो टोटल रिएक्टेंट्स में हो गए हाइड्रोजन चार। प्रोडक्ट साइड में अब चार करने के लिए क्या करेंगे, एच टू ओ को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, हाइड्रोजन हो गया बैलेंस। अब ऑक्सीजन आ गया यहाँ पे प्रोडक्ट साइड में, ऑक्सीजन को चेक करो, एन ओ थ्री वाले को मत कंफ्यूज करना, ऑक्सीजन है प्रोडक्ट साइड में दो, रिएक्टेंट साइड में सिर्फ किस में देखोगे ऑक्सीजन को, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में, क्योंकि एन ओ थ्री तो पहले से ही बैलेंस्ड है और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में ऑक्सीजन ऑलरेडी टू है। ओ एच होल ट्वाइस का मतलब है दो ऑक्सीजन और दो हाइड्रोजन। तो ये हो जाती है आपकी बैलेंस्ड इक्वेशन। अब मेरी बारी ख़त्म और आपकी बारी शुरू। Last set of practice questions हैं ये। A plus B C gives A C three plus B two, करिए इसको। आंसर होगा two A plus six B C gives two A C three plus three B two. Check करो। इसके बाद आखिरी सवाल आपका है ये, B A C L two plus A L two S O four whole thrice gives B A S O four plus A L C L three. दिखने में डेंजरस लगती है पर है सिंपल, करो इसको भी ट्राई।
आंसर आपका है ये three B A C L two plus A L two S O four whole thrice gives three B A S O four plus two A L C L three. I really hope कि आपने सही करी होंगी, और करी हैं तो प्लीज़ बताइए। बाकी अगर आपको प्रैक्टिस के लिए और भी कुछ क्वेश्चंस चाहिए तो उसके लिए है ये वाली शीट, अपने आप सॉल्व कर सकते हैं। इसके आंसर्स की लिस्ट डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और इसी के साथ फिनिश हो जाता है आपका ये balancing ऑफ chemical equations का एपिसोड। पिछले सारे टॉपिक्स करे हैं तो इस पॉइंट पे एक बढ़िया बड़े वाला ब्रेक बनता है।